देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ रश्मी कपूर फामली की सबसे कूल बहू मा बनने ज़रा रही है हम बात कर रहे है आलिया भथ की आपको बताए किसी साल 14 अप्रिल को आलिया भथ और रनवीर कपूर ने एक दूसरे से शादी की लेकिन शादी के बाद अब ये गु पोस्ट किया है आलिया भथ ने जिसमें वो रनवीर कपूर के साथ नजर आ रही है अल्ट्रसाउंट करवारे की ये तस्वीर है जिसमें बेबी भी नजर आ रहा है और साथ ही ये गुड न्यूज आलिया भथ ने शेयर की है कि वो जल्द ही मा बनने वाली है आपको बताएं कि आक्ट्रस आलिया भट मा वनने वाली है इस बात की जानकारी उन्होंने खुद सोचल मीडिया पे पोस्ट करके साजा की है आलिया ने हॉस्पिटल की फोटो शेयर कर लिखा है हमारा बेबी जलद आ रहा है फोटो में वो आल्ट्रसाउंच करवा रही है जिसमें पती रनवीर भी उनके साथ दिखाई दे रहे है फिलहाल आलिया रनवीर लंडन में है इस खबर के आते ही इंडस्ट्री के उनके दोस् फैंस तक कपल को बधाई दे रहे हैं बता दे कि रनबीर और आलिया ने इसी साल 14 अप्रिल को परिवार और कुछ खास दोस्तों की मौजूदगी में शादी की साल 2017 में ब्रहमास्तर फिल्म के सिट पर मुलाकात के बाद दोनों ने एक दूसरे को डेट करना शिरो किया डेटिंग के 5 साल बाद उन्होंने शादी की ऐसे में बता दे कि रनबीर की अपकमिंग प्रोजेक्ट में लव रंजन की अंचोल्ड रोमांटिक कॉमीडी दिखने वाली है इसमें वो श्रधा कपूर के साथ भी नजर आएंगे लेकन बात अगर करें तो जैसे ही ये खबर सामने आई है कि आलिया भट मा बनने वाली है लगता जो फैंस है वो कमेंस कर रहे हैं और आलिया भट और रनबीर कपूर को बधाई भी दे रहे हैं सबसे कोल इंडस्ट्री की ये जोड़ी है आलिया भट और रनबीर कपूर की इसी साल 14 अप्रेल को ये दोनों शादी के बंधन में बंध हैं परिवार वालों की वाचूदगी में इन दोनों नी शादी रचाए और बात अगर हम करें तो इस शादी को कापी ज्यादा परसल के माध्यम से आलिया भट ने ये गुड़ न्यूज अपने फैंस और फ्रेंस को बताई है जिसके बाद बधाई का सलसला ज़ारी है और अब कपूर खांदान में ये जो नन्हा मेहमान है वो आने वाला है जिसको लेकर तैयारिया भी से हिश्यर हो गई है ऐसे में आप आलि को कस तरह से बधाई देंगे हमें कमेंन सेक्षिन में जरूर बताईएगा तला के इतना ही जाद अपडेट के लिए आप बने लेए न्यूस पॉनिशन के साथ नमस्कार